नमस्ते दोस्तों केडी रेसिपी में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे आटे का हलवा। ये वाला हलवा बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा और इसी रीत से बनाएँगे ना तो सच्ची में यकीन मानिए इतना टेस्टी बनेगा और अच्छे से पहली बार में ही परफेक्ट बन के आएगा। और ये वाला हलवा बच्चे बड़े सभी को बहुत ही बढ़िया लगता है। तो चलो आज ये वाला हलवा बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बर्तन के अंदर दो कटोरी पानी बॉईल करने के लिए रख दिया है। पानी आपको यहाँ पे अच्छे से बॉईल कर लेना है। यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है मैंने, इसके अंदर मैं एक कटोरी घी डाल दूँगी। आपको कोई भी कटोरी सेट करके इसी नाप से आपको सारी चीज़ें करनी है तो आपका हलवा यहाँ पे परफेक्ट बनेगा। अब मैं यहाँ पे एक कटोरी गेहूँ का आटा डाल रही हूँ। आपको यहाँ पे मैंने जो ही कटोरी से घी लिया था उसी कटोरी से आटा डाला है, मैं बताना भूल गई। तो आपको ये इस बात का खास ध्यान रखना है कि यहाँ पे दो कटोरी पानी, एक कटोरी घी और एक कटोरी गेहूँ का आटा और यहाँ पे आप एक कटोरी गुड़ या चीनी ले सकते हो। तो इस तरह से हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे इस हलवे को। और ये हलवा बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट लगता है, लेकिन इसमें बहुत ही मेन पॉइंट होती है कि इस हलवे में अच्छे से भुनाई नहीं होगी ना तो आपको ये हलवा खाने में टेस्टी नहीं लगेगा और कच्चा कच्चा भी टेस्ट आएगा, आपका मुँह में भी चिपक जाएगा। इसीलिए इसकी भुनाई आपको बहुत ही बढ़िया तरीके से कर लेनी है। यहाँ पे आपको डार्क रंग का कर लेना है इस हलवे को, और इसको आप भुनोगे ना तो इसमें पूरे ही किचन में महक आ जाएगी, तब तक हमें भून लेना है इस हलवे को। इस बात का खास ध्यान रखें। और आपको यहाँ पे धीरे धीरे करके कंटिन्यू चलाते रहना है, बिल्कुल छोड़ना नहीं है, नहीं तो छोड़ दोगे आप तो यहाँ ये ये हमने आटा डाला है वो कहीं से जल जाएगा, कहीं पे कच्चा रहेगा, इसीलिए। तो आप देख सकते हो हमारा हलवा यहाँ पे अच्छे से भून चुका है, बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है इसके अंदर। अब हम इसके अंदर जो पानी बॉईल करके रखा था ना हमने, वो इसके अंदर डाल देंगे। ये पानी आपको धीरे धीरे करके डाल देना है, क्योंकि यहाँ पे भी गुठलियाँ हो जाएगी, इसीलिए आपको धीरे धीरे करके इस पानी को डाल देना है। तो मैंने पानी डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे एक कटोरे गुड़ यूज़ कर रही हूँ। मैं आपको बोलूँगी कि आप इस हलवे में गुड़ ही डालो, गुड़ डालने से बहुत ही टेस्टी बनता है, इसका रंग भी बहुत बढ़िया आता है और ये हलवा चीनी से इतना टेस्टी लगता है भी नहीं है। तो आप गुड़ ही डालो, बहुत ही स्वादिष्ट बन के आएगा हलवा ये वाला आपका।
अब इस तरह से हम इसको कंटिन्यू मिक्स करते रहेंगे। तो आप देख सकते हो थोड़े ही टाइम में ये अपने आप ही इस हलवे में से घी निकलने लगा है। बहुत ही टेस्टी लगता है ये वाला हलवा और बहुत ही बढ़िया बनता है। इस तरीके से ज़रूर बनाएँ, बहुत ही पसंद आएगा आपको। अब मैं यहाँ पे थोड़े से काजू डाल दूँगी। काजू ऑप्शनल है, इस हलवे में कुछ भी नहीं पड़ता है, इलायची पाउडर नहीं पड़ता है, ड्राई फ्रूट भी नहीं पड़ता है, फिर भी हलवा बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये वाला हलवा हमारा बनके तैयार है, बहुत ही स्वादिष्ट बनके आता है। ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और बनाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको ये वाला हलवा। आप देख सकते हो कितना बढ़िया सा घी निकलने लगा है। आप जितना इसको भुनोगे उतना ही उसके अंदर से घी निकलता रहेगा ये हलवे में से। ये मैंने सर्व कर लिया है और पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए मेरे वीडियो को।